कोटवार की मौत एक बच्चा समेट दो खायल साडू के बेटे की बरात में शामिल होने जा रहा था डीजे वहान ने रोंदा बड़ी खबर आपको बता दे साडू के बेटे के बराक में शामिल होने बाइक से जा रहे 50 साल के गाउं के कोटवार को डीजे वहां ने टकर मार दी सड़क पर गिरे कोटवार को गाड़ी ड्रौंदिती हुई निकल गई लोगों ने उसे शिवपुरी के जिला स्पताल में पहुचाया जहां उसकी मौत हो गई हादसे में एक बच्चा समेट दो लोग घायल हुए हैं कोटवार के रहने वाले दूसरे फूफा के लड़के की बाराक में शामिल होने के लिए मामोनी और Pre्या दस वर्षिये भी बाइक पर सवार थे जहां सामने से आ रहे हैं एक अग्यात डीजे वाहन ने फूफा जहार सिंग परिहार की बाइक में जोरदा टकर मार दी थी दुरगटना को अंजाम देने के बार डीजे वाहन भी मौके से फरार हो गया हाथसे में मेरे फूफा जहार सिंग अर्जन परिहार और राज परिहार घायल हो गये थे सभी घायलों को तदकाल शियुपुरी के जला स्पताल मिला कर भड़ती कर आया गया था जहां मेरे फूफा जहार सिंग परिहार ने उपचार के दोरान दम तोड़ दिया अस्पिताल चोकी पुलिस ने मामला दर्च करते हुए शब पोस्ट मॉटम के लिए बेज कर जात शुरू कर दी है राम दिलाल परियार कहां रहते हो अमरी कला जी एक्सिजेंट हुआ है कैसे कहां पर हुआ था जी बरेला से मामों कला जा रहे थी किसले गाड़ी आगे थी अधिन परियार की पीछे आगे से दीजेवाला आया वह बहुत दारुटिया हुए ते दर उदर सिबूर सिगा रहा था इदर घुमा रहा था उदर मेशी गाड़ी निकली वह तो कितने लोग सबार थे उस छightा की फूपाजिस थे जुक समंगोवर वि तो क्या ना में कहा से तो क्यूं जा रहे थे ऐसे लेकर मामों निकला किसकी पराद थी गाड़ी वगारा को पकड़ लिया गया है तो पकड़ा आप किस जगे गटना करा में गटना करना हुगा तो एक फुलिया के पास हुआ एक दू महूल थारे हुआ हुआ